दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप गूगल पे की एप्लीकेशन यूज करते हैं और आप अपने गूगल पे पे जब भी बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो आपको इस तरह का एरर आ रहा है could not get account balance, तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरह से सोल्व कर सकते हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि गूगल पे की एप्लीकेशन में could not get account balance की प्रॉब्लम को किस तरह से सोल्व किया जाता है तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले सब वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप भी गूगल पे की एप्लीकेशन पर अपना बैलेंस चेक कर रहे हैं और आपको इस तरह का एरर आ रहा है, आप कई बार ट्राई कर चुके हैं लेकिन आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सोल्व नहीं हो रही है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले तो अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। मोबाइल को सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर आपको एक ऑप्शन सर्च करना होगा ऐप्स का। आपके फ़ोन में ये एप्लीकेशन मैनेजर या ऐप्स मैनेजर के नाम से भी हो सकता है। आपको सिंपली इसको ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको यहाँ पे सर्च कर लेना होगा मैनेज ऐप्स और इसके बाद आपको मैनेज ऐप्स को ओपन कर लेना है। अब मैनेज ऐप्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारी एप्लीकेशन देखने को मिलेंगी। इसमें आपको फ़ोन की डिफॉल्ट एप्लीकेशन और इसके अलावा जो एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल की होंगी वो सारी एप्लीकेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो गूगल पे की एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है। तो चलिए मैं अपने गूगल पे की एप्लीकेशन को यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने गूगल पे की एप्लीकेशन को यहाँ पे सर्च कर लिया। इसी तरह से आपको भी सर्च कर लेना है या फिर ऊपर की साइड आपको जो सर्च बार मिलता है इसमें आप जी पे लिख के भी इसको सर्च कर सकते हैं। एप्लीकेशन मिलने के बाद आपको सिंपली एप्लीकेशन को ओपन करना है और ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। लेकिन एक बात का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है दोस्तों कि जो प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ आपको चेक कर लेना है कि जिस सिम से जिस मोबाइल नंबर से आपका जी पे बना हुआ है उसमें आपके पास पाँच से दस रुपए का बैलेंस होना जरूरी है, नॉर्मल बैलेंस, तभी आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कर पाएंगे। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि करना क्या है। तो इसके लिए आपको नीचे की साइड जो क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलता है आपको सिंपली यहाँ से क्लियर डाटा कर देना है। चलिए मैं यहाँ से क्लियर डाटा पे टैप करता हूँ और यहाँ से क्लियर डाटा कर देता हूँ और इसके बाद आपको ओके कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी गूगल पे की एप्लीकेशन का हमने क्लियर डाटा कर दिया है। क्लियर डाटा करने के बाद आपको फिर से अपने गूगल पे की एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब अपने गूगल पे की एप्लीकेशन को ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो जिस नंबर से आपने अकाउंट क्रिएट कर रखा था उसी नंबर को आपको यहाँ पे दोबारा से एंटर कर देना है। तो चलिए मैं अपने नंबर को यहाँ पे दोबारा से एंटर कर देता हूँ और इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट का बटन मिलेगा, आपको सिंपली नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको अपनी जीमेल अकाउंट यहाँ पे इस तरह से दिखाई जाएगी, तो उसको सिलेक्ट कर लेना और सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे टैप कर देना है। इसके बाद आपके नंबर पर एक ओ टी पी आएगी, उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे एंटर करके अपने नंबर को वेरीफाई करना होगा। आप देख सकते हैं ओ टी पी हमारी ऑटोमेटिक यहाँ पे वेरीफाई हो चुकी है और हमारा नंबर भी वेरीफाई हो चुका है। और इसके बाद ऊपर की साइड आपका बैंक यहाँ पे ऑटोमेटिक फेच करके आपको बता दिया जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे की साइड एक्टिवेट my account का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। और इसके बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा, यहाँ से आपको अपनी वो सिम सिलेक्ट कर लेनी है जिससे कि आपका गूगल पे का अकाउंट बनाया हुआ है या फिर आपके बैंक अकाउंट से जो मोबाइल नंबर लिंक है। तो यहाँ पर जियो और एयरटेल शो है, तो मेरे बैंक अकाउंट से यहाँ पे मेरा एयरटेल का नंबर लिंक है, तो चलिए मैं एयरटेल को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद आपको कंटिन्यू पे टैप कर देना है।
जैसे आप कंटिन्यू पे टैप करेंगे इसके बाद आपको अलाउ कर देना, तो आपकी उसी सिम से एक मैसेज यहाँ पे सेंड होगा। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि आपके पास बैलेंस होना जरूरी है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, तो मैं यहाँ पे इसको स्क्रीन लॉक पे रखता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करेंगे। चलिए मैं इसको यहाँ पे फिंगरप्रिंट से ओपन कर लेता हूँ। तो मेरी एप्लीकेशन यहाँ पे अपडेट मांग रही है, तो चलिए मैं इसको यहाँ से अपडेट भी कर लेता हूँ। अगर आपकी एप्लीकेशन भी अपडेट मांगती है तो आपको भी अपडेट कर लेना है। तो चलिए हमारी एप्लीकेशन भी यहाँ पे अपडेट हो चुकी है। चलिए मैं फिर से ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी गूगल पे की एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। अब इसके बाद भी यहाँ पर आपको एक्टिवेट बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, तो फिर से आपको इस पर टैप करके अपने अकाउंट को यहाँ पे एक्टिवेट कर लेना है। चलिए इस पर टैप करते हैं और इस पे एक्टिवेट पे टैप कर देते हैं।
तो यहाँ
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने अपने मोबाइल नंबर को वेरीफाई कर लिया और अपने गूगल पे की एप्लीकेशन में लॉगिन कर लिया है।
और
अब चलिए मैं आपको यहाँ पे बैलेंस चेक करके भी दिखा देता हूँ। तो चलिए व्यू बैलेंस पे चलते हैं। यहाँ पे अपना U P I password enter करते हैं और इसको ओके करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा बैलेंस इसने बता दिया है। अब हमें वो एरर यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों इसी तरह से अगर आपको भी गूगल पे की एप्लीकेशन में बैलेंस चेक करने में किसी तरह की प्रॉब्लम आ रही है, कोई एरर आ रहा है, तो इस प्रोसेस से इस प्रॉब्लम को आप बहुत ही आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको प्रोसेस ठीक से समझ में आ गई होगी। तो अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले से वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।